तो दोस्तों, आज हम आपके लिए ऐसी मिठाई की रेसिपी लेकर आए हैं जिसे बनाने के लिए आपको बहुत ही कम समय, कम खर्च और कम मेहनत लगती है। और दोस्तों, जब ये बनती है तो बाज़ार की मिठाई भी इसके सामने फीकी लगने लगती है, बहुत ही अमेजिंग लगती है। तो सबसे पहले दोस्तों, हमें लेना है एक कप मैदा। आप इसकी जगह गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। एक कप लेंगे सूजी, साथ ही इसमें मोयन के लिए डालेंगे वन फोर्थ कप से मैंने थोड़ा कम देसी घी लिया है। घी ही लीजिएगा, स्वाद अच्छा आएगा। थोड़ा सा डालेंगे नमक, आधा चम्मच इलायची का पाउडर और इन सभी चीज़ों को पहले मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद इसमें हमें एक कप से कम दूध लेना है। मैंने एक कप लिया था, लेकिन मुझे एक कप से कम मतलब थ्री फोर्थ कप दूध लगा है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और अभी आपको थोड़ा सॉफ्ट, बहुत ही ज़्यादा चिपचिपा आटा लगाना है, क्योंकि सूजी रेस्ट करने के बाद सारा दूध या पानी सोख कर लेती है। तो इसके लिए आपको अभी थोड़ा दूध ज़्यादा डालना है। ये देखिए दोस्तों, काफ़ी सॉफ्ट डो बन चुका है। इसे हमें 10 मिनट का रेस्ट देना है। 10 मिनट के बाद देखिए, जो हमने आटा लगा के रखा था ना, वो अब थोड़ा सा ड्राई हो चुका है और इसे अब हमें अच्छे से मलना है। बिल्कुल ये आटे की तरह हो जाएगा। और अब इसके बाद हमें इसके रोल बनाने हैं। तो ये देखिए, सारा जो एक्स्ट्रा दूध था वो सूजी ने सोख कर लिया है और परफेक्ट इसका आटा बन चुका है। अब इसमें से एक थोड़ा बड़ा पोर्शन लेना है और इसका एक रोल बनाना है। इस तरीके से आपको सारे रोल रेडी करने हैं। और यहाँ पर जितनी मैंने सूजी और मैदा लिया है ना, इसमें मैंने सात रोल बनाकर तैयार किए हैं। ये देखिए दोस्तों, सारे रोल्स बन चुके हैं और अब हमें इसे फ्राई करना है। तो फ्राई करने के लिए मैंने देसी घी का ही इस्तेमाल किया है। आप यहाँ पर तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं और इसे अच्छे से गर्म कर लीजिए। जैसे ही घी गर्म होगा हमें इसमें ये रोल डालना है। शुरू में मैं यहाँ पर तीन से चार ही रोल डालूँगी और इसे फ्राई करूँगी। लेकिन फ्राई करने के लिए तेल को या फिर घी को आपको ज़्यादा गर्म नहीं करना है। इसे आपको मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है, क्योंकि इसका जो कलर है वो ज़्यादा डार्क नहीं होना चाहिए। इसे आपको हल्का सुनहरी रंग आने तक फ्राई करना है, तभी आपकी मिठाई दो कलर में बनेगी, वरना इसका कलर डार्क रहेगा तो आपकी मिठाई सिर्फ एक ही कलर की बन पाएगी। तो पहला बैच हमने फ्राई कर लिया है दोस्तों, इसे हमें निकाल लेना है और इसी में ही आपको दूसरा बैच भी फ्राई करना है। तो दोस्तों, इस तरीके से आपको ये सारे रोल फ्राई कर लेना है और फिर आपको इसे ठंडा होने देना है। देखिए दोस्तों, मैंने जो रोल फ्राई किए हैं वो अच्छे से फ्राई किए हैं, लेकिन धीमे आंच पर फ्राई किए हैं ताकि अंदर से कच्चे ना रहे और इसका कलर भी ओवर ब्राउन ना हो। अब इसे ठंडा कर लेने के बाद हमें तोड़ लेना है, इसे बिल्कुल क्रश कर लेना है। अच्छे से ठंडे हो जाएंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा खस्ता बन जाते हैं क्योंकि इसके अंदर हमने घी का मोयन डाला है। अब इसे हमें पीस लेना है, अच्छे से बिल्कुल फाइन पाउडर होने तक पीस लीजिए और ये फिर से सूजी जैसा बनकर तैयार हो जाएगा। बिल्कुल सूजी जैसा दानेदार इसका टेक्सचर होगा। अब दोस्तों हमें लेना है कढ़ाई, क्योंकि अब हमें इसकी चाशनी बनानी है। तो चाशनी बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप और वन फोर्थ कप शक्कर। अगर आप कम मीठा खाते हैं तो आप वन फोर्थ कप जो शक्कर डाली है उसे स्किप कर दीजिए। और इसमें मैंने लिया है आधा कप से थोड़ा कम पानी। और अब इसकी हमें एक तार की चाशनी बनानी है। तो अब इसे कैसे पहचानना है, मैं आपको दो टिप्स बताऊंगी। तो शक्कर जैसे ही घुल जाएगी, जैसे ही पकना शुरू होगी, इस तरीके से बड़े-बड़े इसमें बबल्स आएंगे। देखिए दोस्तों किस तरीके से बड़े-बड़े बबल्स आ रहे हैं। बस अब आपको चेक करना है, जो स्पैचुला के ऊपर चाशनी है उसे ध्यान से उठाइए और उस पर तार बन रही है या नहीं ये देखिए। जैसे तार बनने लगे आपको ये जो मिश्रण है इसे डाल देना है। और इसमें मैंने one third cup milk powder डाला है। दोस्तों अगर आपके पास खोया है तो आप इसमें लगभग 250 ग्राम खोआ डालिए या मावा डालिए, इससे भी बहुत लाजवाब इसका टेस्ट आता है। हमारे घर में हम अक्सर मावा ही डालते हैं, लेकिन आज मेरे पास नहीं है तो मैंने मिल्क पाउडर डाला है। अब इसे अच्छे से मिक्स करना है और जैसे जैसे आप इसे मिक्स करेंगे, इसे पकाएंगे तो ये जो मिश्रण है वो गाढ़ा होने लगेगा और बिल्कुल कढ़ाई को छोड़ने तक हमें इसे पकाना है। दोस्तों आप इसमें नारियल का बूरा या फिर जो ड्राई फ्रूट्स हैं बारीक काट कर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने आज नारियल का बूरा नहीं डाला है। और आप देख सकते हैं दोस्तों अब ये कढ़ाई को छोड़ने लगा है, तब तक हमने इसे पकाया है। बस जब तक ये ऐसा नहीं होता है तब तक पकाना है और फिर इसे सेट करने के लिए डालना है। तो मैंने यहाँ पर टीन में देखिए एक बटर पेपर लगाया है। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे घी से ग्रीस कर लीजिए। और जो हमने मिश्रण बनाया है उसका आधा मिश्रण हमें इस टीन में डालना है, क्योंकि आधे मिश्रण में हम कलर डालेंगे और इसे अच्छे से फैलाना है। तो देखिए टीन मेरा जो है ना वो काफ़ी बड़ा है, तो मैंने मिश्रण आधे हिस्से में ही सेट किया है। और जो बचा हुआ मिश्रण है उसमें मैंने डाला है pink colour और थोड़ा सा रोज़ फ्लेवर का एसेंस, और इसे अच्छे से हमें मिलाना है। अब आपको गैस की फ्लेम एक से दो मिनट के लिए फिर से ऑन करना है और इसे पकाना है। बस जैसे ही कलर मिक्स होगा हमें गैस की फ्लेम बंद करके फिर से इस मिश्रण को जो हमारा वाइट कलर का लेयर है ना, इसके ऊपर डालना है और इसे भी अच्छे से फैलाना है। अब अगर फैलाते वक्त ये चिपके तो इस पर ना थोड़ा सा घी लगा लीजिए, स्पैचुला के ऊपर या फिर कोई कटोरी के ऊपर घी लगाकर इसे फैलाइए और इसे सेट कीजिए। अच्छे से सेट करने के बाद इसे हमें दो से तीन घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। उससे ये बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी और फिर इसे निकालना है और इसकी कटिंग करनी है। तो दोस्तों ये बहुत अच्छे से जब सेट होता है ना तो इसके जो पीसेस है ना वो बहुत अच्छे से बनकर तैयार होते हैं। देखिए मैं कट करके दिखा रही हूँ, कितनी सुंदर इसमें लेयर आई है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको मन चाहे आकार में इसे कट करना है। तो मैं आपको दो तरीके मतलब दो तरीके में इसके पीसेस करके दिखाऊंगी, दोनों ही बड़े सुंदर दिखते हैं। तो अच्छे से परफेक्ट शेप में इसे कट कर लीजिए। और अगर आपको छोटे पीसेस नहीं रखने हैं तो आप इस तरीके से बड़े पीसेस भी रख सकते हैं, लेकिन मैंने बिल्कुल छोटे-छोटे बर्फ़ी का शेप दिया है। और अगर आपको ट्रायंगल शेप में कट करना है तो वो भी कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों कितने ज़बरदस्त इसके पीसेस हुए हैं, बिल्कुल ये लग रही ना बाज़ार वाली वो मावे या खोए वाली बर्फ़ी हमने बनाई है सिर्फ घर के कुछ ही चीज़ों से, जो हर घर पे इजीली अवेलेबल होते हैं। और त्योहारों में मिठाइयाँ तो बनाना ज़रूरी होता है। तो आप भी इस रेसिपी को बनाइए, बहुत शानदार बनती है, बहुत जल्दी बन जाती है और बहुत कम मेहनत में बनती है। तो ये देखिए दोस्तों मैंने इसे बीच से कट किया है तो इसका जो लुक है, इसका शेप कितना ज़बरदस्त आया है। आप इस तरीके से भी कट कर सकते हैं, बिल्कुल बाज़ार जैसी मिठाई लग रही है। तो कैसी लगी दोस्तों आज की ये रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा।